बहुत ज़्यादा कोहनी साल इतनी तीखी है कि किसी के छुरा मार दे ऐसा लग रहा है। तो शेर की तरह, सिंघम की तरह अच्छा पंजा मार दो बे। टांग वर्कआउट, पैर वर्कआउट, गोड़ वर्कआउट, चाहे जो कहो बे, कोई दिक्कत नहीं। यार गाड़ी कितनी बड़ी हो जाए, टायर पतला है तो गाड़ी चूतिया टाइप लगती है। देखो अब क्या खाते हैं अतुल, खुद ही बताएंगे, मैंने पूछा भी नहीं था।
ले फिर आ गए।
जय हिंद दोस्तों, desi gym fitness में आपका स्वागत है। मैं हूं संतोष यादव। भैया आज हम लोग करेंगे Full body workout, पूरे शरीरिया का वर्कआउट करेंगे, कसरत करेंगे। इसलिए करेंगे ताकि आप हफ्ते में दो तीन दिन इसे कर लो ना भाई, तो फिट रहो, फिट रहो, हेल्दी रहो और झक्कास दिखो। जब झक्कास दिखोगे तो पूरी दुनिया में बवाल मचाते रहोगे और आग लगाते रहोगे। तो हम लोग ऐसे नहीं बताएंगे ऐसे ऐसे कर लो चेस्ट बन जाएगा, ये टेक्निक वो टेक्निक नहीं। जो सिंपल होता है, जो देसी है और जो बहुत पुराने से चला रहा है वही बताएंगे, क्योंकि सामने जो वीडियो देख रहा है ना वो मेरा भाई शेर है और शेरों की तरह वर्कआउट करेंगे। तो वार्म अप कर लेना। और पहला एक्सरसाइज हम लोग करेंगे बैक के लिए, जो हमारी पीठ जो चौड़ी होती है, सबसे बेस्ट वर्कआउट करेंगे वो है पुलअप। चलो अतुल, पुलअप करने का फायदा यह है कि पूरी बैक ग्रिप तुम्हारी चौड़ी हो जाती है और इसके तीन से चार सेट आपको लगाना है। रेपिटेशन पाँच, दस, पंद्रह, बीस जितना हो सके, लेकिन पाँच तो कर ही लेना यार, शेर हो तो पाँच तो कर ही लेना। पूरा ऊपर पूरा नीचे, पूरा ऊपर पूरा नीचे। तो हम लोग एक एक वर्कआउट करेंगे ताकि पूरा बॉडी का वर्कआउट हो जाए। और अगर आपको लग, लगता है कि पाँच से दस मिनट में आपने इसे कंप्लीट कर लिया तो उसके बाद आप इसे दोहरा भी सकते हैं। हफ्ते में तीन दिन बवाल मचा दोगे। तो पाँच से दस रिपीटेशन इस तरीके से। उसके बाद चलो, उसके बाद करेंगे हम लोग पुशअप्स। बैक तो कंप्लीट कर लिए, अब पुशअप करो। चलो आओ छोटू आओ। तो इस तरीके से आप ईंट पे रख सकते हो यार, या तो ऐसे ज़मीन पे रख सकते हो, पुशअप मार सकते हो। पुशअप करने का यही तरीका है कि पूरा नीचे और पूरा ऊपर। और कोशिश करना कोहनी जो है ऐसे नहीं बनना चाहिए, खटिया की तरह नहीं, नॉर्मली कोहनी जो है पीछे जानी चाहिए। और देख रहे हो स्लो किया जा रहा है, बहुत स्लो, तो कोशिश करो स्लो करो। आप चाहें तो अपनी ग्रिप वाइड रख सकते हैं, मीडियम रख सकते हैं, जैसे उन्होंने मीडियम रखा है, इन्होंने वाइड रखा है। तो ये आप अपने चेस्ट के हिसाब से, अपने तरीके के हिसाब से कर लेना, क्योंकि हर एक आदमी का तरीका अलग होता है, समझ रहे हो ना। कुछ लोग बताते हैं ऐसे वैसे नहीं, मतलब कि रास्ता वही होना चाहिए, तरीके बदल सकते हैं। Okay relax. तो भाई पुशअप के भी आप दस, पंद्रह, बीस रिपीटेशन लगा लेना, सेट लगा लेना चार। तो पुशअप तो कंप्लीट हो गया। अब हम लोग करेंगे ट्राइसेप। ये देखो, इसे कहते हैं ट्राइसेप। इसके लिए सबसे जरूरी है डिप्स। हम लोग बेंच पे नहीं कर रहे हैं, हम लोग ग्राउंड में कर रहे हैं। चलो अतुल, इस तरीके से देखो, बैठ जाओ जमीन पे, बैठ गए और चेस्ट थोड़ा ऊपर उठा लो। ये देखो चेस्टवा उठा लिया इसमें। अब ये जो फिक्स हो गया, और इतना नीचे जाओ, नीचे जाओ, चलो नीचे गया, ऊपर, पूरा नीचे। ऊपर जाने के बाद टाइट कराओ हाथों को, ये इस तरीके से टाइट कराया गुरु, एकदम ट्राइसेप जो है फट के बाहर आ जाएगा। तो बारह से पंद्रह रिपीटेशन। आप देखो हाथों को उस तरीके से भी रख सकते हो जैसे उसने छोटू ने रखा है, उस तरीके से भी रख सकते हो। तो वो अभी नया लड़का है लेकिन फिर भी वो कोशिश कर रहा है। तो अभी बारह, तेरह, चौदह साल का बच्चा है। इस तरीके से भी हाथ रख सकते हैं, उस तरीके से भी रख सकते हैं। आपकी उम्र चाहे जो हो, आप ये वर्कआउट कर सकते हैं फिट रहने के लिए। Okay relax. तो ये हो गया आपका ट्राइसेप के लिए, ट्राइसेप फाड़ने के लिए ये बेस्ट एक्सरसाइज है मेरे शेर भाई। अब हम लोग करेंगे शोल्डर, कंधे का वर्कआउट। कंधा जो है ये सबसे जो तगड़े बंदे होते हैं ना, उनके कंधे जो होते हैं वो तगड़े होते हैं। तो करेंगे कंधे के लिए सबसे बेस्ट एक्सरसाइज मैं कहता हूँ कि यार पुशअप मारो, शोल्डर का पुशअप मारो। देखो कैसे मारा जाता है, इस तरीके से। देखो ये जो है आपका मेन बटक, इसको उठाया और उठाया, देखो इस तरीके से, और आगे करो छोटू, इस तरीके से आगे किए और नीचे जाएंगे। चलो ये ऊपर आओ। तो ये बवाल चीज़ है गुरु, बवाल चीज़ है, पूरा सिस्टम मिल जाता है, समझ रहे हो। देखो ये नीचे पूरा ऊपर, पूरी बैक शोल्डर ऐसे एकदम फाड़ देगा कि बचे बचाएगा थोड़ी, बना के रख देगा पूरा शोल्डर। तो 12 से 15 रिपीटेशन, स्लो कंट्रोल, पूरा ऊपर पूरा नीचे। देखो इनकी फट रही है, तो अगर आपकी फट रही है समझ लो वर्कआउट सही हो रहा है, तो समझ रहे हो। ओके रिलैक्स। तो मेरे दोस्त ये हो गया शोल्डर का वर्कआउट। किसका वर्कआउट हो गया? शोल्डर का वर्कआउट। अब हम लोग क्या करेंगे, लेग वर्कआउट करेंगे। देखो कुछ लोग जो है ना इतने बड़े मतलब छुपा रुस्तम होते हैं, वो लेग वर्कआउट नहीं करते। यार गाड़ी कितनी बड़ी हो जाए, टायर पतला है तो गाड़ी चूतिया टाइप लगती है। देखो ये पीछे गाड़ी खड़ी है, इसका टायर मैं साइकिल लगा दूं तो गाड़ी जीरो हो जाएगी ना। हमारी नहीं है, कोई खड़ी करके भाग गया है, समझ रहे हो। हम इतना अभी चना खरीदने का पैसा नहीं है, गाड़ी क्या घंटा खरीदेंगे। तो अभी हम लोग करेंगे लेग वर्कआउट, टांग वर्कआउट, पैर वर्कआउट, गोड़ वर्कआउट, चाहे जो कहोगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वर्कआउट वही होना चाहिए पैरवा पे। चलेंगे जंपिंग स्क्वाट करेंगे, इस तरीके से पोजीशन लो, लिए नीचे जाओ, चलो अतुल ऊपर जंप मारो। ये देखो ये शेर की तरह, शेर की तरह, सिंघम की तरह, अच्छा पंजा मार दो बे, पंजा मार दो। ये गजब, ये देखो क्या बवाल वर्कआउट हो रहा है, गजब। 12 से 15 रेपिटेशन, 12 से 15 सेट लगाओ, 4 5 6 जितना तुम्हारे मतलब कि तुम्हारे पास वो हो मतलब एनर्जी। तो रिलैक्स। ये हो गया पैर वर्कआउट, आधा हिस्सा कर दिया, आधा हिस्सा हो गया, बचा क्या, बाइसेप। ये देखो अंडा टाइप का जो सिस्टम निकलता है इसे कहते हैं बाइसेप। हमारा उतना अच्छा नहीं है क्योंकि हमारी जो बाइसेप है लंबाई बताए कोहनी साल इतनी तीखी है कि किसी के छुरा मार रहे हैं ऐसा लग रहा है, तो इसलिए बाइसेप वर्कआउट में क्या करेंगे, चीन अप कर लेंगे ऐसे करके। चलो अतुलवा करेगा बाइसेप, इस तरीके से क्लोज पकड़ो अतुल। देखो इतना छोटा बच्चा है लेकिन उछाड़ के देखो पकड़ लिया इसने। चलो ऊपर हो रहा है आपका बाइसेप की ट्रेनिंग, पूरा ऊपर करना है, पूरा नीचे, पूरा बाइसेप एकदम फट के बाहर आ जाएगा, बवाल मचा दोगे और पार कर दोगे। कहीं भी टी शर्ट पहन के जाओगे ना, लोग तुम्हारा बाइसेप ही देखेंगे क्योंकि वो बन ही ऐसा जाएगा। तो 8 से 10 रिपीटेशन जितना तुम्हारे पिछवाड़े में ताकत हो उतना करो। रिलैक्स, नीचे आओ। अब लास्ट एक्सरसाइज कर रहे हैं एब्स के लिए। एब्स के लिए जो मेन होता है ना साला, यही यही चर्बी सारी होती है सबको, समझ रहे हो ना, सबको होती है, तो इसी की एक्सरसाइज करेंगे। तो ऐसे पकड़ेंगे हम लोग, कर लिए, और आपका पैर ऐसे करो इस तरीके से, देख रहे हो सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है लोअर फैट के लिए। तो इस तरीके से हमारा वर्कआउट कंप्लीट हो गया। और डाइट में मैं बताऊं, अभी हम लोग खाने वाले हैं केले, 3-4 केले हम लेके आए हैं, सभी केले खाएंगे। और क्या खाते हैं अतुल खुद ही बताएंगे, मैंने पूछा भी नहीं था।
चना लेते हैं, दूध लेते हैं और अंडा सर।
चना, दूध, अंडा और ये बच्चा जो है, कौन से स्पोर्ट खेलते हो आप?
कबड्डी।
कबड्डी खेलते हैं। तो कबड्डी वाले बॉडी नहीं बनाते, फिट इतना ज़्यादा है बच्चा कि मैं कोई कोई वीडियो डालूंगा कबड्डी स्टेमिना कैसे बढ़ाएं वो भी डालूंगा। लेकिन छोटा लड़का है, मेहनत कर रहा है, तो जो मेहनत करता है वही तो इतिहास रचता है। चूतिया लोग सिर्फ बकवास करते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो
लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।
जो भी करना हो कर दो। मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।